दोस्तों, मेरी टैलेंट वाली वीडियो पर काफ़ी सारे कमेंट्स आए और उसमें से एक कमेंट ऐसा था कि जिसने मुझे मजबूर किया motivation पर ये वीडियो बनाने पर। जी हाँ, आज मैं motivation पर बात करूँगी और वो भी psychology की नज़र से। इंसानों के लिए motivation ना दो किस्म की है, एक है प्राइमरी, दूसरी है सेकेंडरी। मैं बात करूँगी प्राइमरी पर। जी हाँ, वो motivation जो बहुत ज़्यादा पावरफुल है, जो बायोलॉजिकल है, जिसके आगे ना हर चीज़ फीकी पड़ जाती है। तो नेचर में इंसानों के लिए सबसे नंबर वन पर जो चीज़ motivation के लिए ज़िम्मेदार है वो है हंगर, भूख। भूख एक ऐसी चीज़ है जो आपको मोटिवेट करती है, आपके अंदर एक ड्राइव पैदा करती है कि आप उठें और अपनी भूख को ख़त्म करें। दूसरे नंबर पर है प्यास, थर्स्ट। जी हाँ, अगर आपको प्यास लगेगी तो आप बहुत ज़्यादा शदीद किस्म की motivation और ड्राइव फील करेंगे उस प्यास को ख़त्म करने के लिए। आप उठेंगे, पानी ढूंढेंगे और पिएंगे। तीसरी है फटीग और स्लीप, कि अगर आप थक गए हैं सारा दिन और आपको नींद आ रही है तो उस वक्त दुनिया की सारी चीज़ें फीकी पड़ जाएंगी उस नींद के आगे। आपको नींद चाहिए, बॉडी को चाहिए तो चाहिए, लेकिन यहाँ पर जो मेरा टॉपिक है आज की इस वीडियो में, जो चमत्कार चौथे नंबर पर है, नेचर ने जो हमारी हम इंसानों के अंदर रखा है और जो हमें बहुत ज़्यादा मोटिवेट करता है, वो है pain, दर्द। जी हाँ, चौथा नंबर है दर्द का। दर्द motivator है। दर्द के बाद पांचवें नंबर पर सेक्स आता है, लेकिन जो मेरा टॉपिक है वो दर्द है, pain है। और pain कैसे आपको मोटिवेट करता है, आज मैं इस पर बात करूंगी। देखिए दोस्तों, जो हमारी नेचर है, जो अल्लाह की बनाई हुई फितरत है, इस फितरत के आपको मोटिवेट करने के तरीके थोड़े से डिफरेंट हैं। फितरत आपको success स्टोरीज नहीं सुनाती, वो आपको ये नहीं बोलती कि hey positive human beings be positive, ये क्लैपिंग, एप्रिसिएशन, तुम सब कर सकते हो। ये ड्रामे फितरत में नहीं है। दोस्तों, फितरत एक ऐसी मोटिवेशनल स्पीकर है जिसके पास एक बहुत ही ज़बरदस्त किस्म का छित्तर है, डंडा है बहुत बड़ा वाला, और वो रख के आपको मारती है और आपको दर्द होता है, pain होता है, और आप एकदम से जाग जाते हैं। और फिर आप उस दर्द को कम करने के लिए, उस दर्द को ठीक करने के लिए दिन रात एक कर देते हैं। आपको कुछ याद नहीं होता, आपको सिर्फ फितरत का वो जो मारा हुआ छित्तर है ना, आपको बस वो याद रहता है। तो ये फितरत का स्टाइल है, ये बाबू राव का स्टाइल है सिखाने का। तो ये फितरत का स्टाइल है आपको मोटिवेट करने का, आपको ये बोलने का कि भाई साहब उठो, बहुत नौटंकी हो गई है, बहुत ड्रामे हो गए हैं, उठ के कुछ कर लो। इंसान ने जो भी आज तक बनाया है, क्या था, किस चीज़ से भागना था? सेक्स बाद में आता है, मैंने आपसे कहा, पहले pain आता है, दर्द से भागना था ना, डर डर के जी रहे थे हम जानवरों के साथ, वो दर्द था, pain था, कुछ पता नहीं चलता था कब मर जाएंगे। तो वो जो दर्द है, वो जो pain है जिससे हम गुजरे, उसको कम करने के लिए चल चल के थक जाते थे तो गाड़ियाँ बना ली, साइकिल बना ली, बाइक बना ली, सेफ साउंड अच्छे ज़बरदस्त किस्म के घर बना लिए जहाँ हम सुकून से सोते हैं, साइंस बना ली अपने आप को आराम देने के लिए, दर्द से भागने के लिए। तो ये जो भी आज आप तरक्की देख रहे हैं ना, जो भी आपको प्रोग्रेस नज़र आ रही है, ये सारी इस pain की वजह से है, दर्द की वजह से है। हमारी psychology की बुक में लिखा हुआ था कि pain is the blessing in disguise. जी हाँ, नेमत है अल्लाह की तरफ से। अल्लाह की जो लाठी है ना वो बेआवाज़ है, लेकिन जब लगती है ना आपको और जब दर्द होता है तो जाग जाते हैं आप, बदल जाती है आपकी ज़िंदगी। मेरी लाइफ में अगर मुझे वो ज़बरदस्त किस्म का छित्तर नहीं पड़ा होता ना नेचर से, और मुझे मेरी फ़िज़िकल हेल्थ ख़राब नहीं हुई होती, तो शायद आज मैं यहाँ नहीं होती, आज ये यूट्यूब चैनल नहीं होता, और आज यहाँ बैठकर मैं आपको इतने लंबे लंबे लेक्चर और भाषण देकर बोर नहीं कर रही होती। अब हो गया तो बर्दाश्त करें मुझे। ये दर्द ही है, अगर आप इसको ओवरकम करेंगे, इसको बेहतर तौर पर समझेंगे, ये जो सिखाने आया है, जो बताने आया है, उस पर गौर करेंगे, तो आपकी लाइफ में बहुत ज़बरदस्त किस्म का चेंज आ सकता है। जी हाँ, जब मैंने अपने दर्द को हील किया, अपना वज़न कम किया, अपना लाइफस्टाइल बेहतर किया, अपने इमोशंस को दुरुस्त किया, तो बहुत से बदलाव मेरी ज़िंदगी में आए। अगर मैं उस दर्द को ठीक नहीं करती और मैं उसको ठीक करने के लिए मेहनत नहीं करती, तो शायद आज मैं यहाँ नहीं होती। अगर आपकी ज़िंदगी में pain है इस वक्त, दर्द है किसी भी किस्म का, फाइनेंशियल, फिज़िकल, इमोशनल, मेंटल, तो पूछें खुद से, साला ये दुख काहे ख़त्म नहीं होता, क्यों ख़त्म नहीं हो रहा ये दुख, क्या वजह है, इसको कैसे ख़त्म करना है। तो जो भी pain है, इमोशनल है, मेंटल है, फिज़िकल है, उस पर फोकस करें, उस पर गौर करें। इससे बड़ी कोई motivation नहीं है और नेचर से बड़ा कोई मोटिवेशनल स्पीकर नहीं है। पर नेचर का अंदाज़ थोड़ा मुख्तलिफ है। नेचर में रहम नहीं है। रहम जो है ना वो कोई इतनी अमेजिंग चीज़ नहीं होती है। कभी कभार अगर हम किसी का भला चाहते हैं ना तो हमें उस पर रहम नहीं खाना होता, हमें उसको बोलना होता है कि तुम्हें करना होगा, तुम्हें इस दर्द से गुजरना होगा। अगर आप अपने बच्चों का भला चाहते हैं, बहुत ही काउंटर इंट्यूटिव अप्रोच बता रही हूँ, आपने अपने बच्चों पर रहम नहीं खाना होता। आप उनसे प्यार करते हैं, नेचर भी आपसे प्यार करती है, अल्लाह के साथ आपसे बहुत प्यार करती है, लेकिन वो आपको प्रोग्रेस करता देखना चाहती है। वो चाहती है कि आप आगे बढ़ें, आपके अंदर तभी ड्राइव रखी है, आपके अंदर एक motivation है।
तो जब आप अपने बच्चे को डिसिप्लिन सिखाते हैं, आप उसे स्ट्रक्चर देते हैं, आप उस आप उस पर मेहनत करते हैं, आप उसे बार बार एक चीज़ सिखाते हैं, अपनी एनर्जी लगाते हैं बच्चे पर, तो ही उस बच्चे का भला होता है, ना कि आप उसको ओ my baby I love you, मैं जानू, तुम्हें लगी तो नहीं, चलो बैठो तुम आराम करो, मैं कर लूँगी तुम्हारे लिए। ये रहम आपके बच्चे के लिए कभी कभार बहुत गलत साबित हो सकता है। बहुत मुमकिन है आपने उसे डिसिप्लिन ना सिखाया हो, बहुत मुमकिन है आप आपने उसे नेचर की चौथे नंबर पर बहुत ही कमाल की motivation, pain, उससे आपने उसका तारुफ नहीं करवाया, आपने उसका इंट्रोडक्शन नहीं करवाया, आपने उसको लाइफ की रियलिटी नहीं बताई कि बेटा लाइफ तो pain है, लाइफ तो दर्द है, नेचर का तो स्टाइल है ये, वो ऐसा प्यार प्यार से नहीं सिखाती है, प्यार प्यार नहीं नेचर में। एप्रिसिएशन, वैलिडेशन, मोहब्बत, ये सेकेंडरी motivation है। अच्छा, ये प्राइमरी नहीं है। आपकी जो भी साइकोलॉजिकल इस किस्म की नीड्स हैं मोहब्बत वाली, वो सेकेंडरी हैं। प्राइमरी में pain है, ज़िंदगी की हकीकत है, ये ट्रुथ है, सच है, कड़वा सच है। एक्सेप्ट करें इसको। अपने बच्चों को प्यार भी दें, अपने आप को भी प्यार दें, अपने इमोशंस को समझें, अपने बच्चों के इमोशंस को समझें, लेकिन उन्हें डिसिप्लिन सिखाएं, उन्हें दर्द को बर्दाश्त करना सिखाएं। बच्चे को फिजिकल pain हो रहा है, एकदम से दवाइयाँ ना मुंह में ना ठोसें उसके, थोड़ा सा उसको बोलें बेटा बर्दाश्त करना सीखो, मैं तुम्हारे साथ हूँ, मुझे पता है तुम्हें pain हो रहा है, but you have to tolerate it, आपको करना पड़ेगा, आपको pain बर्दाश्त करना पड़ेगा। बच्चों को डिसिप्लिन लाइफ में सिखाना बहुत ज़रूरी है। बहुत अजीम होते हैं वो माँ बाप जो अपने बच्चों को डंडे से नहीं बल्कि मेहनत से, अपनी एनर्जी सर्व करके, अपनी एनर्जी लगा के अपने बच्चों को सिखाते हैं कि बेटा डिसिप्लिन कैसे बिल्ड करते हैं, लाइफ में दर्द से कैसे गुजरते हैं। तो जनाब जो मेरी मोटिवेशनल स्पीकर हैं, जिनकी मैं बहुत ज़्यादा सुनती हूँ, वो नेचर है। वो अल्लाह की बनाई हुई नेचर जिसमें कुछ कवानीन है, जिसमें pain है, दर्द है, और मैं सुनती हूँ उसकी। हालांकि बड़ी तकलीफ़ होती है, मज़ा तो नहीं आता, क्यों ग्लोरीफाई करूँ, क्यों झूठ बोलूँ कि बड़ा मज़ा आता है दर्द से गुजर कर। नहीं भाई, मज़ा तो नहीं आता, लेकिन गुजरना तो पड़ता है। अब है तो है, it is what it is, जो जैसा है वो वैसा है, रियलिटी को वैसे एक्सेप्ट करो जैसी वो है। चाहे दुख हो, दर्द हो, कड़वी गोली है, निगलना मुश्किल हो जाता है, लेकिन है तो है, क्या कर सकते हैं, बदल सकते हैं? नहीं बदल सकते। अल्लाह के बनाए हुए कवानीन हैं, चलना तो पड़ेगा, फॉलो तो करना पड़ेगा। दोस्तों, नेचर में रहम दिली नहीं है। नेचर आपसे बहुत प्यार करती है, अल्लाह की ज़ात आपसे बहुत प्यार करती है, और यही वजह है कि नेचर की जो रहम दिली है ना, वो बड़ी डिफरेंट है, बड़ी मुख्तलिफ है। लेकिन वो दर्द आपको नेचर ट्रॉमाटाइज करने के लिए नहीं देती, आपको ट्रॉमा से नहीं गुजारती। आप इंसानों की वजह से ट्रॉमा से गुजर सकते हैं, पर नेचर आपको दर्द देती है सीखने के लिए, आपको आगे बढ़ाने के लिए, आपको तरक्की कराने के लिए।
इंसान आपको ट्रॉमा देते हैं, आप स्टक हो जाते हैं, लेकिन नेचर आपको ट्रॉमा नहीं देती। नेचर आपको दर्द देकर आगे मूव ऑन होना सिखाती है कि आगे कैसे बढ़ना है। दर्द को ओवरकम करोगे तो क्या कुछ डिस्कवर कर लोगे तुम इस जर्नी में। हम इंसानों को लगता है कि रहम दिली का मतलब होता है कि कोई हमें हमारे सारे काम करके दे दे, हमें हमें अच्छा महसूस करवाए, हम अच्छा अच्छा फील करें। लेकिन नेचर की ज़बान में रहम दिली है प्रोग्रेस। वो चाहती है कि आप लाइफ में आगे बढ़ें, आप ज़िंदगी में स्ट्रांग हो, आप सर्वाइव करना सीखें इस दुनिया में, लाइफ को फेस करना सीखें, ज़िंदगी से नज़रें मिलाना सीखें। तो ये नेचर का तरीका है हमें सिखाने का और ये बेस्ट है। और नेचर वाकई में हमसे प्यार करती तभी वो हमें आगे बढ़ता देखना चाहती है। वो लोग जो हमें खैरात देते हैं, जो हमें बहुत ज़्यादा अच्छा फील करवाते हैं हर टाइम, वो हमारी टांगें काटते हैं, वो हमें कमज़ोर वीक बनाते हैं, वो हमें डिपेंडेंट रखते हैं अपने ऊपर, वो हमें तारीफ़ का, अच्छे फील होने का, आराम का मोहताज कर देते हैं। तो यहाँ पर मैं आपको बहुत ही काउंटर इंट्यूटिव, यानी कि अकल को बहुत ही अजीब लगने वाली सोच दे रही हूँ, लेकिन ये मैंने psychology में पढ़ी है और तभी आपके साथ शेयर कर रही हूँ और इससे मैंने अपनी ज़िंदगी में बहुत सीखा है, मेरा अपना ज़ाती तजुर्बा है। यहाँ पर मैं pain को ग्लोरीफाई नहीं कर रही हूँ, मैं ये नहीं कह रही कि बस सब कुछ दर्द दर्द ही होना चाहिए, लेकिन मैं आपको ज़िंदगी का वो इम्पॉर्टेंट हिस्सा, वो चौथे नंबर का इम्पॉर्टेंट motivator, मैं आपको उसकी तरफ अपना नज़रिया बदलने के लिए बोल रही हूँ, क्योंकि आपकी उससे जान नहीं छुटने वाली। वो आपकी ज़िंदगी में है, था और रहेगा, पर मैं उसे ग्लोरीफाई नहीं कर रही हूँ। मैं कोई ये नहीं कह रही हूँ कि हर वक्त हर किसी को बस दर्द होना चाहिए। जाहिर सी बात है, इतना ज़्यादा दर्द भी नहीं होना चाहिए कि इंसान बिल्कुल ही टूट जाए, कोलैप्स कर जाए, लेकिन जो भागना है ना दर्द से, उसको थोड़ा सा बैलेंस करना ज़रूरी है, अपना माइंडसेट बदलना ज़रूरी है और फितरत को, नेचर को, उसके कवानीन को समझना बहुत ज़रूरी है। आज के लिए इतना दर्द काफ़ी होगा। इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो मुलाकात होगी, तब तक के लिए अपना बहुत ख्याल रखिएगा। Thank you so much.